Friends, welcome to Pyara India. Friend, Bihar Madrasa board द्वारा 2024 में जो fokania और molvi की परीक्षा होने वाली है उसका तो डेट जारी कर दिया गया है। आप सभी को पता है कि 22 जनवरी से आप लोगों की परीक्षा शुरू होने वाली है, जिसका टाइम टेबल भी आ चुका है। हम वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बता भी दिए हैं कौन सा पेपर किस दिन होगा। आ, वैसे एक स्पेशल वीडियो फिर से हम डालने वाले हैं। जो भी बच्चे आर्ट्स और साइंस से हैं उन लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कि कौन सा पेपर किस दिन होगा, तो उसके लिए हम अलग से एक वीडियो बनाकर डाल देंगे परीक्षा टाइम टेबल पर, ठीक है। मगर अब बच्चों के मन में सवाल है कि admit card कब तक जारी किया जाएगा और परीक्षा क्या 22 जनवरी से सही में ले लिया जाएगा कि नहीं लिया जाएगा, और अगर परीक्षा हो जाती है तो फिर रिज़ल्ट कब तक जारी कर दिया जाएगा। तो इन सभी सवालों को लेकर हम आप लोगों को सारी जानकारी रियल बताने वाले हैं। कोई भी फेक न्यूज़ यहाँ पे नहीं दिया जाता है, तो जो भी जानकारी बताई जाती है आपको सही बताई जाती है, इसलिए वीडियो को पूरा देखें। और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन घंटी को प्रेस करें, जिससे कि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और वीडियो हेल्पफुल लगे, अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों को, साथियों को व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर करें कि उन लोगों को भी ये जानकारी सही से मिल सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं बिना देरी के। तो जैसा कि फ्रेंड आप देख सकते हैं, जो भी जानकारी है हम आपको 17 दिसंबर 2023 के दैनिक भास्कर के न्यूज़ से बता रहे हैं, ठीक है। बच्चे को डाउट रहता है कि आप कहाँ से ये बातें बता रहे हैं, तो सारा चीज़ आपको डेट और बता दी है। ये पटना के न्यूज़पेपर में आपको मिला है, हर पेपर में नहीं मिलेगा, ठीक है। तो पटना का न्यूज़पेपर अगर सत्रह दिसंबर का उठाइएगा तो ये न्यूज़ आपको मिल जाएगा। तो इसी में देखिए यहाँ पे नीचे आइएगा तो आपको दिया गया है fokania, यानी कि जो कि मैट्रिक होता है, आप सभी को पता है। अगर fokania के एग्जाम दे रहे हैं तो मैट्रिक के बराबर होता है, और molvi की जो परीक्षा देते हैं वो इंटर के बराबर होता है। और इंटर में चार स्ट्रीम में परीक्षा होने वाली है, जिसमें दिया गया कि पटना समेत बिहार के सभी ज़िलों में ये परीक्षा आयोजित कराई जाएगी, जो कि 22 जनवरी 2023 से सॉरी 2024 से शुरू होने वाली है। तो पूरा कंफर्म है कि आप लोगों की परीक्षा जो है 22 जनवरी से होगी, इसमें डाउट नहीं रखना है। और जो भी बच्चे परीक्षा देने वाले हैं वो अपनी तैयारी अच्छे से शुरू कर दें अभी से। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, ज़्यादा से ज़्यादा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को बनाएं, जिससे कि आप लोगों का रिजल्ट बेहतर हो सके। खासकर गर्ल्स के लिए, जो भी लड़कियां हैं उन लोगों को फर्स्ट डिवीजन आने पर पैसा भी दिया जाता है, इसलिए अपना रिजल्ट अच्छा बेहतर करने के लिए अच्छे से तैयारी करें और ज़्यादा जो भी प्रश्न आए परीक्षा हॉल में सभी को ज़रूर बना के आए, जिससे कि आप लोग को रिजल्ट बेहतर हो सके। अब देखिए यहाँ पे दिया गया कि fokania और molvi की परीक्षा का परिणाम जो है मार्च के अंतिम सप्ताह तक संभावित है, यानी कि पूरा नहीं कहा जा सकता है, मगर जहाँ तक है कि आप लोग का मार्च के लास्ट लास्ट तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। मार्च मार्च के लास्ट में नहीं आता है तो अप्रैल में पूरा कंफर्म है कि अप्रैल में एक से दस तारीख के बीच आप लोगों का रिजल्ट कंफर्म आ जाएगा। तो यहाँ पे ज़्यादा समय भी नहीं लिया जाएगा आप लोगों का रिजल्ट आने में, इसके बारे में भी दे दिया गया है। उसके बाद दिया गया कि दोनों परीक्षाओं का जो डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड है वेबसाइट पर अठारह दिसंबर को अठारह दिसंबर के बाद अपलोड कर दिया जाए, यानी कि आज अठारह दिसंबर है, आज या आज के बाद, ठीक है, आज या कल के बीच में कभी भी डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड आ जाएगा, यानी कि आपका रजिस्ट्रेशन कार्ड का जो अथी होता है वो आपका अपलोड कर दिया जाएगा। आप लोग डाउनलोड करके उसमें चेक कर सकते हैं। चेक क्या करना होता है, आप लोग अपना नाम का स्पेलिंग सही से, अपने पिता का नाम, ठीक है, वो चीज़ किससे मिलाना है, तो आपका जो जैसे कि आप fokania के एग्जाम दे रहे हैं तो वो स्थानीय के जो भी डॉक्यूमेंट्स है उससे आपको रिलेट करना है, ठीक है, उससे चेक कर लेना है कि आपका नाम का स्पेलिंग हो गया, माँ का, अम्मी का, अब्बू का जो भी नाम है सही है कि नहीं। उसके बाद आपको जो सब्जेक्ट की परीक्षा देनी है, जैसे कि आपने जो भी सब्जेक्ट सेलेक्ट किया है परीक्षा देने के लिए, क्या वो सब्जेक्ट है कि नहीं उसमें, तो ये सारी चीज़ें आप ज़रूर जांच कर लें, नहीं तो फिर दोबारा सुधार करने का मौका नहीं मिलता है। अगर अभी आप देख लेते हैं रजिस्ट्रेशन कार्ड में तो आप लोग अभी सुधार करा लेंगे तो आपका admit card सही आएगा, नहीं तो फिर आप लोगों की परेशानी बढ़ जाएगी। इसलिए आप लोग ज़रूर डाउनलोड करें। जैसे ही admit card आता है हम आप लोग को इन्फॉर्म कर देंगे कैसे डाउनलोड करना है कैसे नहीं, ठीक है। मगर डाउनलोड सभी को करना है, जिससे कि आप लोग को जानकारी सही से हो जाए, अपनी चीज़ों को जांच कर लें, जिसको कि आप लोगों को बाद में परेशानी नहीं हो। उसके बाद देखिए अठारह दिसंबर को तो आपका आ जाएगा dummy registration card. Admit card की बात किया जाए तो बाईस जनवरी की आपकी परीक्षा होने वाली है, तो आपके मदरसा में दस दिन पहले आपका admit card मिलना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो यानी कि बारह जनवरी दस जनवरी के बाद आप लोग जाकर अपने मदरसा से अपना admit card ज़रूर ले लीजिएगा, ठीक है। admit card नहीं लेकर जाइएगा तो आप लोग परीक्षा नहीं दे पाएंगे, ये बात आपको ध्यान में रखना है। और जो भी बच्चे molvi की परीक्षा दे रहे हैं वो लोग तो खासकर अपना सब्जेक्ट को जरूर जांच कर ले कि आपने साइंस स्ट्रीम से एग्जाम देना है कि आपको आर्ट्स स्ट्रीम से पढ़े हुए हैं, जिससे कि आप लोग परीक्षा हॉल में जाएं तो आपको पता होगा कि कौन सा स्ट्रीम के आपकी परीक्षा दे रहे हैं, ठीक है। चार स्ट्रीम है तो उसमें से कौन सा स्ट्रीम का परीक्षा दे रहे हैं और आपने कौन सा सब्जेक्ट सेलेक्ट किया था, क्योंकि आर्ट्स वाले बच्चों के लिए उसमें सिलेक्शन है कि आप ये सब्जेक्ट का परीक्षा दे सकते हैं, आपको खुद से सेलेक्ट करना है, तो आपको पता हो जाए कि कौन से परीक्षा आपको पेपर देना है। ये बात आप लोग जरूर ध्यान दें और अपना नाम पता जरूर जांच कर लें, ये चीज़ हो गया। उसके बाद यहाँ पे दिया गया कि बोर्ड के परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर मोहम्मद नूर इस्लाम ने बताया है कि वस्तानी की परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि इकतीस दिसंबर तक कर दी गई। जिन बच्चों ने फॉर्म नहीं भरे फॉर्म भर लें, तिथि नहीं बढ़ाई। तो ये था आपके वस्तानिया के बारे में। तो वस्तानिया के बारे में हम कल ही वीडियो बनाकर बता चुके थे। खासकर जो भी molvi के बच्चे हैं उन लोग को ये बातें हम बता रहे हैं कि जो भी बच्चे परीक्षा फॉर्म भर चुके हैं तो वो अपनी पढ़ाई में ध्यान रखें, क्योंकि आप लोग की परीक्षा बाईस जनवरी से कन्फर्म होगी। admit card के लिए आप लोग टेंशन नहीं लेना, दस तारीख तक आपका admit card हो जाएगा। मगर रजिस्ट्रेशन कार्ड जरूर डाउनलोड कर ले और अपना सारा चीज़ जांच कर ले। अगर गलती हो तो मदरसा से कंटेक्ट करें, जाकर अपना सुधार जरूर करा लें। तो फ्रेंड वीडियो में बस इतना ही। वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। Thank you.